दोस्तों साल 2023 में दंतेरस कब है और दंतेरस पूजा का सुब मुरुत क्या है एवं दंतेरस में नई वस्तु खरिदने का सुब मुरुत क्या है ये सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों इस वीडियो को अपने फाइदी के लिए पूरा जरूर देखें दोस्तों हर साल कार्थिक महा कृष्ण पक्स की त्रियों दसी को दंतेरस मनाया जाता है अंचांक के अनुसार इस साल दस नहोंबर दोहजार तेविस को दोपेर बारा बजकर पैंतिस मिनट से दंतेरस की सुरूआत होगी और ग्यारा नवमर दोहजार तेविस को दोपेर एक बजकर सत्तावन मिनट पर इसका समापन होगा दंतेरस का सुब मुरत शाम को छे बजकर बीस मिनट पर सुरू होगा जो कि रात आठ बज कर 30 मिनट तक रहेगा त्रेयो दिसी तिती प्रारंब 10 नवमबर 2023 को दोपेर 12 बज कर 35 मिनट पर सुरू होगा जो कि अगले दिन 11 नवमबर 2023 को 3 बज कर 97 मिनट पर समापन होगा दोस्तो दंतिर्ष के दिन खरिदारी का सुब समय है दंतेरस पर सोने चांदी या बरतन या घर के अन्य सामान कोई भी सामान खरिदने का सुब मूर्त है दो पैर दो बज़ कर 35 मिनट से साम 6 बज़ कर 40 मिनट तक रहेगा अगर आप किसी कारण वस इस दिन खरिदारी नहीं कर पाते तो आप अगले दिन यानि की 11 नवमर को दो पैर एक बज़ कर 56 मिनट तक आराम से खरिदारी कर सकते हैं क्योंकि दंतेरस कीती थी अगले दिन दो पैर तक रहेगी दोस्तो अब आईए जानते हैं कि धंतिरस के दिन हमें कौन-कौन सी वस्तुएं खरे दिनी चीए दोस्तो ये जानकारी बताने से पहले आप सभी दर्श को सिन्निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बिलाइकन ओन करें अच्छे अच्छे कमेंट किया करें ताकि हराने वाले वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप उसका फाइदा उठा सकें और इस वीडियो को यदि आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो तुरंत लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल आइकन ओन करें दोस्तों पास दिनों तक चनने वाले दिपावली के महापरों में धन्तिरस का तेवहार सबसे पहले दिन मनाया जाता है और हिंदू पोरानिक मानने ताहों की अनुसार दिंतिरस की तिधि पर भगवान दनवंतरी का जनम हुआ था भगवान दनवंतरी को आईरुएद और अच्छी सेहत के देवता के नाम से पूझा जाता है दोस्तो दिवाले के दंतेरिस के दिन बगवान दनवंत्री की पूजा करने से जीवन में सुक समर्दी आती है वे धनलाब होता है साथ ही इस दिन खरीददारी करना भी बहुत ही सुब माना जाता है दोस्तो दंतेरिस के दिन हर तरह के सुबकारी प्रारम किये जा सकते हैं इस दिन विशेश रूप से सोनावे चांदी के आबुशन खरीदना बहुत सुब होता है साथ ही नए बरतनवी खरीदना सुब होता है दंतेरस के दिन इस तरह के विशेश चीजी खरिदने पर मालक्षमी जी का आशिरवाद मिलता है दोस्तो ऐसी माननेता है कि दंतेरस के दिन हम जिस चीज को खरीदते हैं उसमें तेहरे गुना की वर्दी होती है दोस्तो इसलिए आपको द्यान रखना है कि कोई भी ऐसी गलती ना करें ऐसी वस्तु खरीद कर कभी ना लाएं जिससे की असूबता आ जाए दंतेरस के दिन ये चीजे कौन से हैं प्रिये दरस को खास कर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन तेरा वस्तु में से कोई न कोई सी चीज आपको जरूर खरीद कर अपने घर में लानी जीए अगर आप सभी तेरा वस्तु को नहीं करिद पाते हैं तो इन में से कोई सी भी एक वस्तु खरीद कर आप अपने घर ले आ सकते हैं दोस्तो दंतेरिस के दिन मालक्ष्मी और कुभेर देवता और साथ ही दनवंत्री भगवान की पूजा की जाती है और इनकी पूजा करने से घर में धन धानने सुक सम्रद्धी ये स्वयभव की प्राप्ति होती है और घर की धन बंडार हमीशा भरे रहते हैं दंतेरिस के दिन जो लोग सोने चांदी से बने हुए आबुसन खरीदते हैं या फिर जो लोग सोना चांदी नहीं खरीद पाते हैं उन्हें भी ऐसी कोई चीज अवसे खरीदनी चीए दोस्तो सबसी पहली वस्तु है जाड़ू दंतेरिस के दिन नई जाड़ू करीदना बहुत ही सुबाना जाता है जाड़ू को मालक्षमी का प्रतीक माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि नई जाड़ू लाकर के पहले उसकी पूजा करें और उसके बाद उसका घर में उप आरात्म उर्जा गर से दूर हो जाती है और घर में सुक सम्रदी का वास हो जाता है अगर आप सामरते हैं तो हो सके तो धंतरिस के दिन एक जाडू का दान अवस्य करें इसे आप किसी जरुत मंद विक्ति को दे सकते हैं या फिर मंदिर में दान कर सकते हैं या फिर कोई ऐसा चोराया या फिर कोई ऐसी जगे हो जांसे जरुत मंद व्यक्ति इसको ले जा सकें। ऐसी जगे पर यदि आप जाडु का दान करते हैं तो मालक्चमी अतिप्रसन होती है। दोस्तो दूसरी वस्तु है धनिया। धन्तिरिस के धनिया खरीदना बहुत ही सुभाना जाता है। दोस्तो यदि आप बिलकुन निर्धन है और आप ऐसी कोई चीज खरीदने में ऐस समर्थ हैं तो धनिया तो आप जरूर खरीद कर ला है। दोस्तों कहा जाता है कि धंतेरिस के दिन जो लोग धनिया खरीद कर अपने घर में लाते हैं उनके घर में सदा सदा के लिए मालक्षमी का आगमन हो जाता है। अगर आए दिन आपके घर में अनावस्यक रूप से खर्चे होते हैं तो उसमें भी रोक लग जाती है। दोस्तों आपको अपने घर में लाने चीए इसे गोमती चक्र कहते हैं। कि जिस घर में गोमती चक्र होता है वा सुक्सोभाग्य और सुक्सम्रद्य की व्रद्य होती है। दोस्तों गोमती चक्र घर में रखने से वास्तो दोस भी दूर हो जाता है। और घर परिवार में किसी भी सदस्य में यदि आत्म विश्वास की कमी हो तो वो भी दूर हो जाती है। दोस्तों धन तेरस के दिन गोमती चक्र लाकर उन लोगों के हास से पूजा करवाएं जिनमें आत्म विश्वास की कमी होती है। और फिर इसके पच्छात उस गोमती चक्र को आप अपने पूजा इस्तान में रखें, अपने मंदिर में रखें। या फिर आप अपने धन बंडार में रखें। ऐसा करने से जो भी समंदित परिसानी है वो सब धूर हो जाती है। दोस्तों आपको ये सारी वस्तुएं मारकेट में पूजा भाली दुकान में बड़े आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों पांच वी वस्तु है कोडियां कोडियां आपको बड़े आसानी से बाजार में मिल जाती है। इनमें सपेद, भूरी, चित, कवरी, पीली, किसी भी प्रकार की कोडिया आपको मिले, कोडि खरीद कर आप धंतेरिस के दिन अपने घर जरूर लेकर आएं। प्रीदर्स को, कोडि में सबसे सद गुण, कोडि जो होती है वो पीले रंकी होती है। यदि आपको पीले रंकी कोडि मिल जाए, तो ये बहुत सुभ होता है। यदि पीले रंकी कोड़ी ना मिले तो जो सी कोड़ी आपको मिले वो सी कोड़ीयां आप अपने घर को ला सकते हैं कहा जाता है कि कोड़ी में मालक्षमी का वास होता है और कोड़ीयां मालक्षमी को अपनी तरप आकर सीथ करती है या यू कहें कि कोड़ीयां धन खेचने का का करती हैं इसलिए दंतेरस के दिन आप 5, 7, 11, 21, 51, 101, 108 कोडियां अपने घर पिला सकते हैं और घर पर लाकर आप चाहे तो दंतेरस की रात को या फिर दिपाहुली की रात को इनकी पूजा करके अपने पूजा इस्थान में रखे या फिर अपने धन बंधार में रखें और सहा आती कोडियों में रोली कुमकुम अकसित अरपित करके लाल कपड़े में बहंद कर अपने धन बंधार में रखें ऐसा करने से मालक्चमी आकरसित होती है धन आकरसित होता है दोस्तो हर वर्स आप इन पुरानी कोडियों की पूजा कर सकते हैं हर वर्स आपको कोडिया कर लिजिएगा कि स्री यंतर ठीक ठाक बना हुआ है या नहीं कहीं से खंडित तो नहीं है सबी चिन उसमें पूर्ण रूप से उभर रहे हैं या नहीं दोस्तों स्री यंतर जिस घर में होता है ने मितरूप से स्री यंतर की पुजा जिस घर में होती है वहाँ पर भी कभी धन की कमी नहीं रहती दोस्तों स्री यंतर की उत्पतिक को लेकर धार्मिक पुराणों में उल्लेक मिलता है कि एक बार माहालक्षमी प्रसन होकर प्रत्वी को छोड़कर बैकुड ताहम चली गई और माधा के रुष्ट हो जाने से दर्ती पर समश्याय उत्पन हो गई ब्रामन और महाजन बिना लक्षमी के निर्दन हो गई तब ब्रामनों में स्रेष्ट विशिष्ट मुनी ने निस्से किया कि मैं मालक्षमी को प्रसन कर प्रत्वी पर वापिस ले कराऊंगा और जब मुनी विशिष्ट बैकुंड में जाकर मालक्षमी जी से मिले तो उन्हें पता चला कि मालक्षमी तो ऐ प्रसन है और वे किसी भी इस्तिती में पर्थ्वी पर आने को तयार नहीं है तब विसिष्ट जी ने वाँ बैटकर भगवान विशनु की अराधना सुरू की और फिर अंत्यते नारायन ने परसंद होकर मुनी विसिष्ट को अपने दर्सन दिये उसके बाद विसिष्ट जी ने सिरहरी विसुनु से कहा कि हम पर्थ्वी परमा लक्ष्मी को वापिस ले जाना चाहते हैं बिना लक्ष्मी के पर्थ्वी वासी बहुत दुखी है लोगों में हाहा कार मचा हुआ है दर्म परमार्त का काम बंद हो चुका है बड़े बड़े आसरम उजड़ गए हैं और इसी कारण दर्ती से वैभव खतम होने वाला है ये सुनकर भगवान विसुनु मुनी विसिष्ट जी को अपने साथ लेकर मालक्ष्मी के पास पहुँचे और उन्हें मनाने की कौशिस की लेकिन फिर भी मालक्ष्मी नहीं मानी तब मालक्ष्मी ने कहा कि मैं किसी भी इस्तिती में पर्थ्वी पर वापिस जाने को तयार नहीं हूँ और फिर जब चारों दिसाओं में मालक्ष्मी के पर्थ्वी पर वापिस ना आने की बात पहल गई तब देवताओं के गुरु ब्रस्पति ने एक युक्ती सुजाई तब उन्हों ने कहा कि सिरी यंत्र साधनाही मात्र अब एक विकल्प बचा हुआ है और जिससे मालक्षमी को धर्ती पर आना ही पड़ेगा गुरु ब्रस्पति के निर्देशों पर भगवान सिरी हरी विशनु ने धातू पर सिरी यंत्र का निर्मान किया और उसे मंतर सिद्ध प्राण परतिष्टा युक्त करते हुए दिपावली की दो दन पूर्व दन तेरस के दिन सिरी यंत्र को इस्तापित किया गया और विधी विधान से उसका पूजन किया गया पूजन समाप्त होते होते माता लक्षमी को परत्वी पर आना ही पड़ा और मा लक्षमी बोली कि मैं किसी भी इस्तिती में परत्वी पर आने को तयार नहीं थी ये मेरा प्रन था प्रन्तु देव गुरु ब्रस्पति की युक्ति से मुझे प्रत्यू पर वापिस आना ही पड़ा स्री यंत्र मेरा आदार है और इसी में मेरी आत्मा भी वस्ती है दोस्तो यही कारण है कि धंतेरस के दिन स्री यंतर खरित कर अपने घर को लाना चीए और विधी विधान से इसकी पूजा भी करनी चीए दोस्तो साथवी वस्तु है साथ मुखी रुद्राक्स की माला या फिर साथ मुखी रुद्राक्स अगर आप दंतिर्स के दिन साथ मुखी रुद्राक्स की माला या साथ मुखी रुद्राक्स अपने घर में लेकर आते हैं और पिर उसके बिधी बिधान से पूजा करते हैं या भगवान सिव की पूजा में आप इसका प्रियोग करते हैं किसी भी मंत्र का चाप करते हैं, तो इससे भी आपके घर में कभी परिशानी नहीं आती। किसी प्रकार का घर में अकाल मृत्यू का कोई बह नहीं होता। क्योंकि दीपावली दीपो का त्यवार होता है। इस दिन अपने सामर्ते के अनुसार अपने घर में दीपो को परजल जलाने चीए, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में साक्षात मालक्षमी का वास सदा सदा के लिए बना रहे, पूरी वर्स भर आपके घर में धन की कभी कमी ना आए, आपको कभी कर्ज लेने की नो पतना आए, तो ऐसे में आप दंतेरिस की साम के वक्त तेरे दिपक आप अपने घर के अन्दर जलाएं और तेरा दिपक गर के बाहर जलाएं दोस्तो ऐसा करने से भी मालक्षमी जी का आशिरवाद प्राप्त होता है और धंतेरस के दिन आठवी जो वस्तु है वो है मिट्टी के दिपक ये आपको खरीद कर जरू लाना चीए मिट्टी के दिपक आप अपनी सामर्ते की अनुसार गर पर खरीद कर लेकर आएं अगर हो सके तो किसी जरूत मंद को जहां पर धन का आभा हो उसे मिट्टी के दिपक जरूर दान करें दोस्तो यदि आप तेल और बाती सही दान करते हैं तो बहुत पुन्य होता है मालक्षमी बहुत प्रसन होती है यदि आपकी आर्थिक इस्तिती इतनी नहीं है तो आप खालिस मिट्टी की दिपक भी दान कर सकते हैं दोस्तो नोवी वस्तु है जो आपको खरिद कर अपने घर में लाना चीए, वो है मालक्षमी और भगवान गरेजी की मूर्ती दोस्तो बैसे तुम मिट्टी की मूर्ती ही घर में खरिद कर लाना बहुत सुब होता है यदि आप मिट्टी की मूर्ती खरिद कर नहीं लाना चाहते हैं तो धातों की मूर्ती भी आप ला सकते हैं जैसे सोना, चांदी, पीतल, आदी धातों की मूर्तियां आप खरिद कर अपने घर में ला सकते हैं दोस्तो, यदि आपके पास में पहले से धातु की मूर्तियां हैं, तो हर दिपावली को खरिदना जरूरी नहीं होता, उन्हीं मूर्तियों को गंगा इसनान करा कर पवित्र करके उनकी पुजा करें। लेकिन अगर आपके पास मिठी की मूर्ति है तो इनका विसरजन कर और दंतेरस के दिन नई मूर्ति खरीद कर अपने घर में लाना चीए दोस्तो दंतेरस के दिन खरीदी गई नई मूर्तियां इनकी पुजा आपको दिपावली के दिन साम को करनी चीए दोस्तो दंतेरस के दिन खरीदी गई ये मूर्तियां खरीदी समय ये विसेश द्यान रखें कि दोनों मूर्तियां अलग-अलग होनी चीए और दोनों ही मूर्ति में भगवान गनेश और मालक्षमी बैठी हुई मुद्रा में होनी चीए इस बात का आप इसे द्यान रखें खड़ी हुई मूर्तिया जो होती है वो उग्र सुभाव की और चंचल सुभाव की होती है अगर आप खड़ी मुद्रा वाली मूर्ति लेके आते हैं तो आपके घर में धन का अभाव हमिसा के लिए बना रहेगा कभी दन आपके घर में नहीं रुकेगा इसलिए बैठी मुद्रा वाली मूर्ति ही आपको अपने घर में खरीद कर लानी चीए दोस्तों भगवान गनेश की मूर्ति खरीदते समें ये द्यान रखे कि उनकी जो सून्ड है वो बाही तरफ मुड़ी होनी चीए और उनका वहान मूसक भी उस मूर्ति में जरूर बना हुआ हो और भगवान गनेश के हाथ में लड़ू या मोदक भी होना चीए और मालक्षमी की जो मूर्ति है वो कमल के फूल पर बिराजमान हो री चीए और उनके हाथ में सिक्के या फिर सिक्के गिरने वाली मुद्रा में हो ऐसी मूर्तियां गर में लाना बहुत सुब होता है दोस्तों दसवी चीज है कुबेर यंतर कुबेर यंतर खरिदना भी बहुत सुब होता है इसलिए आप कुबेर यंतर भी खरीद कर अपने घर में ला सकते हैं बगवान कुबेर को दन का देवता कहा जाता है इसलिए दंतेर्स के दिन कुबेर यंतर खरीदना भी बहुत जरूरी होता है और कुबेर यंतर की विधिविदान से पुजा करें इसके अलावा आप चांदी के सिक्के भी खरीद कर अपने घर में ला सकते हैं दोस्तो ये थे कुछ आइटम जिनको आप धंतेरिस के दिन खरीद कर अपने घर में ला सकते हैं आसा करते हैं कि आज की ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी और इस जानकारी से आप धेर सारे लाब उठाएंगे मिलते हैं दोस्तों आने वाले नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना खयाल रखें जी नमस्कार धन्यवाद